केन बहुत बुरा बच्चा है और स्कूल में सब लोग उससे नफरत करते हैं। वो दूसरे बच्चों को छेड़ता था और उन्हें लॉकर में बंद कर देता था तथा उनके सामान तोड़ देता था। रॉस उसके व्यवार से बहुत परिशान हो जाता है और वह प्रिंसिपल के आफिस में जाता है। रॉस प्रिंसिपल से कहता है कि यह घड़ी मेरी है। केन ने घड़ी चुरा ली थी और अब वापस नहीं कर रहा। प्रिंसिपल केन को बुलाते हैं केन कहता है नहीं मैम यह घड़ी तो मेरी है मैंने अभी ली है प्रिंसिपल केन को घड़ी दिखाने के लिए कहता है क्या आप यह घड़ी देखकर बता सकते हैं कि घड़ी किसकी है केन या रोस अगर आपको नहीं पता है तो चलिए हम बताते हैं इसका आंसर है रोस अगर आप घड़ी के बैल्ट को देखोगे तो आपको नजर आएगा कि बैल्ट में एक होल ज़ादा किया गया है ताकि बैल हाथ में फिट हो जाए रोस के हाथ छोटे है इसलिए घड़ी रोस की है केन ने उसे चोरी किया था तो इसका आंसर है रोस की घड़ी